हेलो एवरीवन, तो देखिए अगर आप Jammu University se bed करना चाहते हैं, distance mode se करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको देखिए कि किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, फॉर्म भरते समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, the candidate seeking admission in BEd program, जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं, बीएड प्रोग्राम करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको एलिजिबिलिटी कंडीशंस देखनी है, जो मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया। आप उसको चेक कीजिए कि क्या क्या एलिजिबिलिटी आपको, आ, क्या क्या एलिजिबिलिटी आपको रखनी है, वो आपको फुलफिल कर, फुलफिल करनी है, तभी जाके आप यहाँ पे एडमिशन प्रोग्राम जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखिए कि इन्होंने क्या कहा है कि please read prospectus available on the website, यानी वेबसाइट पर जो इन्होंने प्रॉस्पेक्टस दिया गया है कि फॉर्म को भरने से पहले आप उसको रीड कीजिए। फिर इन्होंने कहा है कि fill in the admission form, यानी आपको जो फॉर्म फिलअप करना है उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा W W W dot distance education J U dot in पर आपको जाना पड़ेगा एडमिशन लेने के लिए। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि the name should be filled in block letter, यानी जो आप नेम फिल करेंगे वो आपको ब्लॉक लेटर में फिल करना है और सेम टू सेम वही नाम आपने फिल करना है जो आपने लास्ट एग्ज़ाम पास किया हुआ है, उस सर्टिफिकेट पे जो आपका नाम है वही नाम आपको ब्लॉक लेटर में फिल करना है। इसके अलावा इन्होंने लिखा है कि स्कैन फोटोग्राफ सिग्नेचर आपको अपलोड करना है, ये सारी चीज़ें आपको अपलोड करनी है। नीचे देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि आपको प्रिंट करनी है, दो कॉपीज़ प्रिंट करनी है, जो आप फॉर्म फिलअप करेंगे उसकी दो कॉपीज़ को प्रिंट करना है। एक तो आप अपने रिकॉर्ड के लिए रखेंगे, पर्सनल रिकॉर्ड के लिए रखेंगे, और दूसरी आपको, अ, दूसरी आपको लगेगी and one to be brought, दूसरी आपको क्या लानी है, काउंसलिंग के टाइम पे आपको लानी है। जब आपको काउंसलिंग ला, ला, जब आपकी काउंसलिंग होगी उस टाइम पे आपको वहाँ पे मांगी जाएगी, तो दो कॉपीज़ आपने प्रिंट करके रखनी है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको पता लगी। तो इसके अलावा इन्होंने कहा है कि candidate must bring all the original documents, यानी आपको सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं जब आपकी काउंसलिंग होनी है तो आपके आपको सारे डॉक्यूमेंट्स लाने at the time of counselling, जब आपकी काउंसलिंग होनी है, जब आपकी एडमिशन होनी है, तो ये डॉक्यूमेंट्स जो है आपको अपने ओरिजिनल भी साथ में लाने हैं। ठीक है, और इसके अलावा जो आप एडमिशन लेंगे तो उसकी जो प्रिंट करेंगे आप दो कॉपीज़, तो एक अपने पास रखेंगे, एक आपको वहाँ पे मांगी जाएगी, तो दो कॉपीज़ आपने निकाल के रखनी है। ठीक है जी, ये ची-, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे देखिए only application form registered online, यानी जो भी एप्लीकेशन फॉर्म रजिस्टर्ड हुए हैं ऑनलाइन वही एक्सेप्ट किए जाएंगे। ठीक है जी, इसके अलावा इन्होंने कहा है कि जो ऑनलाइन, जो काउंसलिंग का शेड्यूल होगा वो आपको वेबसाइट पे मिलेगा। 20/10/2022 को आपको काउंसलिंग का शेड्यूल यहाँ पे मिलेगा। ये इन्होंने टेंटेटिव डेट बताई है, tentative date for display of counselling schedule. ठीक है जी, इसके अलावा थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो इन्होंने यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, candidate holding bachelor's degree of one sitting programme, यानी कि अगर आपने बैचलर्स डिग्री की हुई है तो आप एलिजिबल हैं एडमिशन के लिए। और फिर साथ में इन्होंने ये भी कहा है कि किसी भी असिस्टेंस के लिए आप इनको कॉल कर सकते हैं। इन्होंने हेल्पलाइन नंबर भी दी है, अगर आपको फॉर्म फिल करते समय कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी परेशानी आती है, तो आप यहाँ पर इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, इनको पूछ सकते हैं जो भी आपका डाउट होगा, या फिर इनकी मेल आईडी पर, ये जो इन्होंने मेल आईडी दी है तो इस पर आप इनको मेल भी कर सकते हैं, जो कि है distance education B Ed at the rate of Gmail dot com. इस पर आप उनको मेल के ज़रिए पूछ भी सकते हैं। ठीक है जी, अभी हम बात करते हैं कि भाई बीएड प्रोग्राम के लिए आपकी फ़ीस क्या रहने वाली है। तो देखिए यहाँ पे फ़ीस स्ट्रक्चर पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे हम फ़ीस स्ट्रक्चर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड अगेन दिखा रहा है, तो हम डाउनलोड अगेन कर लेते हैं और सामने हमारे पास जो है वो यहाँ पर फ़ीस का स्ट्रक्चर हमें दिख जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एनुअल फ़ीस क्या रखी गई है, एनुअल फॉर द सेशन, यानी जो एनुअल फॉर द सेशन 2022 टू 2024 आपका रहने वाला है, तो इसके लिए आपकी जो फ़ीस रखी है वो रखी है बत्तीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये। ठीक है जी। इन एडिशन इसके अलावा क्या रखा है, इसके अलावा यहाँ पे आपको जो फ़ीस है वो आपको डिपॉजिट करनी है, जैसे कि आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस तीन सौ साठ रुपये रखी है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने not registered with university of Jammu, जो कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं है यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू में। इसके अलावा इन्होंने एलिजिबिलिटी फ़ीस रखी है आठ सौ अस्सी रुपये फॉर कैंडिडेट्स, उन कैंडिडेट्स के लिए जो माइग्रेट होंगे from other university, other university से जो माइग्रेट होने वाले हैं। इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे रिवाइवल ऑफ रजिस्ट्रेशन फ़ीस रखी है पाँच सौ रुपये if migrating certificate is surrendered, और रिवाइवल फ़ीस रखी है तेरह सौ अस्सी रुपये। तो यहाँ पर जो भी आपका केस होगा, यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा है कि in addition to the mention fees, ये जो मेंशन फीस रखी है बत्तीस हज़ार अस्सी के अलावा the candidates are required to, यानी कैंडिडेट्स को रिक्वायर्ड है कि वो डिपॉजिट करे following fees in the directorate as the case में भी आपका जो भी केस होगा। मान लीजिए कि अगर यहाँ पे आप यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू से ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं तो आपको यहाँ पर ये फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी, इसलिए इन्होंने कहा एज द केस में भी। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि आपको सारी चीज़ें पता लग गई होंगी। तो अगर आप अभी भी एडमिशन लेना चाहते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू में थ्रू डिस्टेंस, अगर आप यहाँ पे बीएड करना चाहते हैं तो सतारह तारीख तक यहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं, सतारह दस दो हज़ार बाईस तक। ठीक है जी, so thank you very much.